आप सबके फेवरेट नागिन फाइफ फेम शरत मलोत्रा और चील बॉय जैसे कि सबको बता है कि वो कोविट पॉजिटिव पाए गए हैं अब आपको बता दें कि जो हमारे चील बॉय है शरत मलोत्रा उन्होंने अपने सोचल मीडिया अकाउंट पर एक और पिच्चर को पोस्ट किया है वो पिच्चर ये है, ये देखिए, ये उनका डॉग है, ये पग है, जिसका नाम मस्की है, अब आपको बता दें कि शरद मलोतरा जो है, वो काफी दुखी है, और वो दुखी इसलिए है, कि उनका जो ये डॉग है, वो अब नहीं रहा, जी हाँ, आपको बता दें कि इस बात का खुला सा खुद उन्होंने अपने सोचल मीडिया अकाउंट पर किया है वो लिखते हैं मस्की आर बिलावट पग ऑफ 10 years दस साल गान जो उनका पग था पास्ट अवे पीस्कुली लीविंग अवाइट देट विल नावर भी फिल्ट समझ सकते हैं कि देखें उन्होंने बताया कि किस तरह से पास्ट अवे नमस्की इस पास्ट अवे और 10 साल का दो उनके साथ रहता था वो वो कहते हैं my longest companion partner in crime confident roommate and bond of 10 years where every moment was special with him around suddenly came to a stand still on third morning they say a dog is a man's best friend the dog is the best friend of the man's best friend but to me along the way he became family they became family for him wish I could pull those ears and chicks one more time those wrinkles on your forehead the tummy rub the roll over and every time you waited for me to get back home and greet me with that cute little swag of yours I could go on and on and on I ain't letting you go cause you will always be safely tugged in my heart so till we meet again you beta you beta take good care of yourself and wherever you are hope there is sufficient dog food biscuits water and your favorite inseparable ragtu heart broken smiley अब आप देख सकते हैं कितना emotional एक tweet किया है उन्होंने शारद मलोतरा ने जो उनका dog है जो मस्की है जिसकी death हो गई है और मस्की के लिए उन्होंने कई सारी बाते बोली है और उन्होंने बताया है कि dog एक man's के इन्सान के best friend होते हैं लेकिन मस्की था उनके लिए एक परिवार की तरह था वो कहते है कि I wish I could pull those ears उनके कान खीचना चाते थे उनके cheeks को खीचना चाते थे उनके dog के त्योंकि पग एक काफी cute dog होता है और काफी चमी चमी जा डॉग होता है काफी जा स्किन होती है तो कहीं न गई आपको बता दे कि उन्होंने इस बात को explain कि जो उनका dog है दस साल का था और किस तरह से आज उन्हें छोड़कर चला गया और कैसे वो उसको प्यार करना चाहते हैं लेकिन अब वो नहीं है उनके स लगतार उनको sorry बोल रहे हैं sorry to hear about musky और लोग उनको condolence दे रहे हैं आप क्या करें चाहते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं